तिनका तिनका था हमने जवारा अपनी वो माटी और घर बारा लुट रहा ये चमन अपना वतन आखों से अपनी लुट रहा ये चमन अपना वतन आखों से अपनी संकल्प बोलके हम तो निकल पड़े हर द्वार खोलके गगन कहे वीजेए भावा वीजेए भावा जगन कहे वीजेए भावा भावा लाव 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 अगलबड़ का तार पढ़ी और इतन सिदार बढ़ी अगिछ लेकाशंति को जेकार बढ़ी हर गर देर में जारा हों हर इदेर में आगाओ हर खजम तदे में सेना की सक्षी अलगार बढ़ी अगल पंपरो भुलका जिंदार बढ़ी है रात की सुरन, बट की है रोशनी, है छख पता रही रोशनी, तक है विजैभाँ ओम शन आज का जो रावन के सुसीस है, उसमें हमें जो मिला है, विशाई वो है, लड़क खड़ाते को रुशारत को रुलाते है रावन के सुसीस, तो एक तरफ बाबा है, एक तरफ माया रावन है, बाबा कहते हैं, दो दिन की मुल्ली में बाबा ने बताया था, कि इचू मेरी बच्चे हैं न, माया को कहा, किसी ने कहा कि बाबा ये माया को कहो, कि हम वे तंग ना करें, बाबा ने क्या कहा, अरे माया को में कहोंगे, इतना फतका है, इतना फतका है, नाक पकड़ के फतका है, और उसे देखो कि स्वर्ग के लाइक है की नहीं है, क्योंकि देखो बाबा ने जो रथ लिया, उसे रथ में भी बाबा ने कितनी परिक्षाएं ली, ऐसे फर्स नमर नहीं आया है, बहुत परिक्षाएं थी उनकी भी, एक बार की बात है, कि एक बार बाबा का प्रोग्राम बना था, बॉम्बे जाने का, तो जब प्रोग्राम बना था, तो बाबा, हम तो किसी को भी कुछ पुछना है, तो बाबा को पुछते थे, बाबा किसको पुछते थे, बाबा किसको पुछके जाते थे बाबा कि आगे कुण था बाबा तो संदेशी था नहीं तो संदेशी को पुछना बढ़ता था तो बाबा ने संदेशी को कहा कि आप उल्माइटी उसमें उल्माइटी बाबा कहते थे कि उल्माइटी को पूछो जाके कि बाबा का एक प्रोग्राम बना है तो चाह रथी जाएगा वहाँ ही रथ जाएगा ना तो बाबा को पुछ क्या हो संदेशी बतन में गई बाबा उसको दिखाई डिया और उसने कहा कि क्यासे मतलब कि ऐसे प्रोग्राम बना है बनाना है तो बाबा जाए कि ना जाए बाबा ने कहा कि हाँ बाबा ने हरी जंडी दे दी और हरी जंडी देने के बाद सब जगपे प्रोग्रम बताया कि बाबा बॉंबे में आने वाला है तो कोई-कोई तो क्या मधुवन में बाबा को मिलने के लिए आते थे तो इस संदेश देना बहुत जरूरी था कि उस समय बाबा नहीं होतो और भी जहां भी बाबा का जाना होता था वहां सब इकठे हो जाते थे कहीं न कहीं से आ जाते थे तो बाबा ने मतलब संदेश सब जगर पे भाई साब ने जगतिस भाईजी ने सब जग पे संदिश दे दिया कि बाबा का प्रोग्रम है बॉम्बे जाने का लिकिन जब जाने का टाइम आ गया तो टक्सी बार खड़ी थी और बाबा ने फिर से संदिशे को पूछा तो सब ही ने बोला बाबा ने तो एक बार बोल दिया है लेकि नहीं अवी जाने का समझ है बाबा को पुछ किया तो संदिश्य वतन में गयी तो वतन में बाबा था यह नहीं वतन में एक लाल तिरंगा पड़कता था लाल जंडी थी तो बहुत लेड़ तक रही कि बाबा भी दिखाय देगा लेकिन नहीं दिखाय दिया वापीस आई तो बाबा को कहा कि बाबा वहाँ तो कोई बाबा मिला नहीं है तो ये लाल जंडी थी बाबा ने बोला फिर से पूछ कि आओ तो जब वतन में गए तो बाबा थे बाबा ने कहा समझ में नहीं आता है लाल जंडी तो उसने बोला कि कि बाबा की सकत मना है कि नहीं जाना है तो सब जगह पे प्रोग्राम गए था सब जगह पे लोगों तैयारी कर दी थी और अन्तीम समय में जबी बाबा ने बोल दिया कि नहीं जाना है तो बाबा ने बोला कि टेक्सी बार खड़ी है उसको जाके पैसा दे दो उसना वेटिंग चार्ज भी दे दो और उसको कहो जादा पैसा दे दो और कहो कि अभी बाबा का प्रोग्रम तो कैंसल हो गया है तो बाबा ने टनक्वल किया सबसे पहले जगदिस भाईजी को क्योंकि वोई प्रोग्रम बनाते थे वो सब को कहते थे तो जब जगदिस भाईजी को फोन किया तो जगतिस पहीं देली में नहीं थे, ओ कहीं और बाहर गए थे, तो बला Gbolzhad डादी को बला Gbolzhad डादी जी भी जगतिस पहीं जी के साथ गए हैं। तो फिर चक्रदहरीबैन ने फोन उठाया था, तो चक्रदहरीबैन इतनी खुस हो गई कि भावा का आवाज बावा का बात हो रही है, इतना बड़ा नशा होता है, भावा कि डारेक्ट बात हो रही है, तो बहुत नशा था, इतना नश्रा था कि वो खुस-खुस थी, भावा ने कहा कि बावा का प्रोग्राम एक कैसे कैंसल हो गया है, तो आप जगदिस भाई जी को बताना, मतलब भाई जगदिस बच्चे को बताना, तो इसने तो सपाई सब जहां था, वहां फोन कर लिया, और सभी पुछने लगे, क्योंकि ये क्यों अपने क्यों पूछा नहीं, ये बावा क्यों नहीं आता है, पूछना चाहिने इतना सारा प्रोग्राम बना है, तो भला नहीं पूछा, फिर जब इस सारा प्रोग्राम कैंसल हो गया, कितनी बड़ी बात थी, बहुत सारी जगए से बॉम्बे में सवी कठे होने बाले थे, तो बाबा का एक संकल्प नहीं चला था, एक संकल्प नहीं चला प्रहमा बाबा का कि ऐसे कैसे प्रोग्राम बन गया है और ऐसा कैसा प्रोग्राम है ऐसा नहीं पिर जबी भाई साब मधुवन में आये तो पुछा कि बाबा ऐसे खला कि आल्माइटी के आगे कुछ भी नहीं करना है और मेटी जब मुझे के थी है तो श्रीमत का इतना तो ऐसे बाबा का तो एक ही प्रसंग लेकिन पपपपर बाबा की बहुत तेश्दली है उसका फर्स नमर ऐसे नहीं आया है तो बाबा को हम जब देखते हैं, मम्मा को देखते हैं, तो उनके जीवन में कितनी परिस्तिति आई होंगी, लेकिन सहज भाव से सबस्विकार करने से, और बाबा की श्रीमत पर चलने से फश्नमर आया है, तो कहने का मतलब कि आज का जो हमारा विश्य है रोना, तो एक बात कहनी परती है कि जिन्गी में ऐसा कभी भी नहीं हुआ, कोई नहीं रोया हो, कभी-कभी तो किसी के आँख में आस्वाई जाता है, आता है नहीं, सहज प्रक्रिया है तो रोना तो, जब बच्चा चनम लेता है, जब चनम लेता है तो क्या होता है, जब नहीं रोत उसकी मां के दुख दूर नहीं होता है, अगर रोता है तो मां की सारी पीड़ा, मां सारी पीड़ा को भूल जाता है, अब बच्चा भी सहज हो जाता है, और जब नहीं रोता है तो असामन ये जैसा हो जाता है, उसमें कभी मर भी चाता है, तो रोना वो तो क्यासा है, सब के जीवन में जब रोते हैं, कुछ न कुछ परिस्थिति आती है तो रोते हैं, तो कहने का मतलब कि मनुश्य की स्वभावी की रोती तो होती है कि इसकी आँख में आसु आई जाता है, जब नया बच्चे की बात करते हैं, तो नया बच्चा जब नया परिविश में आता है, जो भड़ा सा बड़ा होता है तो जिसको पहचानता है उसकी माv का हाथ को पहचानता है तो माप पढ़ा जब लेती है चुफ हो जाता है। थोड़ा बड़ा होता है, तो बच्चा सब को जहां जहां थोड़ा बड़ा होता है, तो जब नई व्यक्ति को देखता है, नई बातावरं को देखता है, तो कभरा जाता है, यहां हम देखते हैं, बच्चे आते हैं, माबाप को थोड़ा सा आगे पीछे हो जाते हैं, तो रो तो तेरे कितना भी समझाओ उसको, मानता नहीं होता है, और थोड़ा बड़ा होता है, तो छिष व्यक्ति या वस्तु से उपरिचित होता है, उसके साथ तो बहुत अच्छी रिदी से घुल मिल जाता है, जो व्यक्ति अच्छा नहीं लगता था, वो भी अच्छा लग जाता है, तो रोनी की प्रक्रिया वो तो कैसी है, सहज है, लेकिन बावा कहते हैं कि, लेकिन जीवन का साथ क्या है, कि जब तक हम किसी से परिचित नहीं होते हैं, तब तक डोते हैं, आफिसों में पहली बाद जब एपोइन्मेंट होती है, सब नहीं नहीं होते हैं, और टेबल जो देता है, कुछ नहीं आता है, तो उसकी आँखों में आशु आ जाता है, और जब उसको बारबर एक्तम इसके पर, बहुत कुछ आ जाता है, तो बच्चा या तो मनुष्य रोता नहीं है, नया घर लेता है तो कितने मुश्किले होती है, तो उसकी आँख में कभी-कभी आशु आ जाता है, तो रोना वो तो सहज, लेकिन रोते रहना वो सहज नहीं है, कभी-कभी रोते हैं तो क्या होता है, ये वो सहज अलका हो जाता है और रोते ही रहते हैं तो कोई कहते हैं तो रोता ही रहता है सारे दिन देखो उसको जब भी देखो तो रोता ही रहता है रोते रहना वो अच्छा नहीं है शान्थ हो जाना जैसे बच्चा होता है वो रोता है, çıkar थोड़ा उसको समझाते हैं, तो पहुं समज जाता है, फिर रोणा बंद हो जाता है। ऐसा बच्चे जैसा, बच्चपन का दिन नहीं पोल जाना, तो बच्चे जैसा बनना है। बच्चे जैसा बनना माना कि एक सिती उस्वारे दीन में अब देखो हसता है रोता है हसता है रोता है रोते नहीं रहता है तो बाबा कहते हैं हमारे जीवन में भी हमें कुछ भी हो जाए लेकिन स्थीरता होनी चाहिए अगर जीवन में स्थीरता नहीं है अगर जीवन में बहुत इच्छाएं होती है, पूरी नहीं होती है, तो रोना जाता है, बहुत इच्छाएं रखते हैं, तो क्या होता है, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, किसके साथ अमरी comparison हो जाती है, तो हम देखते हैं, उसके पास तो बहुत कुछ है, आमरे पास कुछ भी नही इच्छाएं होती है न तो महा व्यक्ति परिशन भी रहता है और बहुत इच्छाएं होती है तो व्यक्ति दुखी भी रहता है जब किसी को इच्छा बहुत रहती ही नहीं तो आप देखो कुछ भी नहीं उसके पास सुखी रहता है तो उसकी मतलब रोने के लिए चार बाते, सबसे पहले रोना आना, तो रोना तो ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं, जिसको जिन्दगी में कभी रोये ही नहीं होंगे, ऐसा है क्या कभी, ऐसा है कभी-कभी कैसी परिस्थिति आती है, तो रोना आना यह तो स्वभ भविकी है, लेकिन बावा कहते हैं कि अभी बावा की बच्चे घंबन गये हैं, तो रोना आना चाहिए के नहीं आना चाहिए, आइदे तो साइन्टिस्ट वाले बहुत बदाते हैं, ओ आशू में क्या होता है, सब कुछ अच्छा होता है, बच्चा होता है एक बच्चा है कि इसको जबी कुछ मांगता है ना रोता है फिसरे बार समझ जाता है जोती बार रोणना ही शुरू करता है अभी इस समय में मॉबाइल होता है तो मा क्या करती है पता है अब सब काम करना होता है इसको मॉबाइल दे देती है इसको पता नहीं कि कि रोना मिटना चाहिए, रोना मिट जाना चाहिए, तो कैसे मिटेगा रोना, रोना आना है, रोना मिटना कैसे, तो बाबा कहते हैं कि चाहे रोना कब आता है, कब कब आता है, क्योंकि हम तो सब अनुभवी है, रोना आता है, कब कब आता है, कैसे कैसे, सबसे पहले तो हमारी ए जाती है, वो ऐसी जीवन में परिस्तिति आती है शारीरी की बीमारी आती है, जो गंभीर बीमारी चुको पहले मालूम ही नहीं था लेकिन अच्चानक मालूम बढ़ जाता कि उसको ऐसी गंभीर बीमारी, तो व्यक्ति हैना दूसरा है कि कभी परिस्तियासी होती है, फुकम पा जाता है, और घर तूट जाता है, सब कुछ खराब हो जाता है, तो भी व्यक्ति को अंदर से, तीसरा है कि कोई व्याभार करता है और दूर व्याभार, तो बहुत ही ऐसा दूर व्याभार करता है कि अंदर से व्यक्ति को दुखी हो जाता है। कोई कहते हैं उसके पीछे पढ़ा ही रहता है। तो ग्यक्ति बहुत दुखी हो जाता है। तो दुखी होना उपी तो रोना है। इस रहा है कि किसी को पूछा कि रोना क्यों आता है। बोला बहुत दुखा क्याती हो जाती है। कर में सास बहुत होती है और बहुत बहुत परिशान हो जाती है सास बहुत तंग करती है घर तो छोड़ नहीं सकती है तो क्या करती है रोना रोती है अपने परिवार माम को फोन करती रहती है कि मैं एतना दुखी हो दुखी हो एक प्रसंग हमने देखा यहां घरणा है सची घ यहां छोटी थी चंचल भी थी तो इसके मात पिता ने समझा कि इसके शादी करा दो और बहुत अच्छा काम करती थी वह यहां भी इतनी बुद्धी भी इसकी तेज थी और अच्छी दिती काम भी करती थी बहुत फुर्ट थी लेकिन इसके शादी हो गई उसके बाद उसके परिवार वाले कभी कभी इसकी बहन आती थी, तो हम पूछते थे यह कैसी है, बोला अच्छी है, उसके तो साधी हो गई, थोड़े समय के बाद पूछा, तो बोला उसका डिवर्स हो गया है, एक बच्चा भी था और डिवर्स हो गया, अभी जवान है, तो फिर दूसरी जग पर तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि माबाप तो केसा नहीं समय रही है, तो दूसरी जग़ पर किया, तो उसने बोला हम बच्ची को नहीं लेंगे, तो बच्चा माबाप के पास रहा, और वो उसको वहां बच्ची का जैनम हुआ फ़र से थोड़े टाइम के बाद, फ़रती सी थी, थोड़ी बड़ी हुई, तो वो सेंटर पे जाने लगी, बादी में सेंटर था, सेंटर पे जाती थी, और वहन के साथ रहती, उसको सिखाते थे, कैसा कैसा करना है, तो यह भी खुश थी, कि चलो, मेरा जीवन तो ऐसा हो गया, लेकिन थोड़ी समय के बाद फिर अपने पियर घर में गई, आठ साल रही, कुछ तकलीफ होई थी तो, फिर उसको बुलाया कि आओ, ऐसे कैसे हो गया, तो यह आने चाहती नहीं थी, लेकिन उसको बुलाया कि नहीं देखो, अभी प्यले जैसा नहीं अच्छा होगी, और आई चार दिन हुआ, उसकी घ कैरोसी नहीं उसके पर डाला, और वहाँ ही चल आई, वह जलती जलती बाहर आई, इतनी मतलब कि पूरा डबा डाल दिया, और एक तम यह कर दिया, आती थी नहीं, तो एक डबा भरके डाल दिया, और जलती जलती बाहर आई, और सभी ने मतलब कि जलती जलती बाहर आई, ब लेकिन फिर भी बहुत सारे आये तो पोलिस भी आ गई, पोलिस को फोन कर दिया, और पोलिस को उसने बोल दिया कि मेरे को तीन लोगों ने ऐसे किया है, कहने का मतलब कि वह ऐसी परिष्थी थी, उनक्या व्यक्ति को रोना नहीं आएगा, कितनी रोई होंगी, कितनी चिलाई ह होंगी, तो जब परिष्थितियां असी होती है, तो व्यक्ति के आँख में से आसु निकल जाता है, और जब सुना तभी वह बहन रोना रुक नहीं सकती थी, कि मेरे भी बहन प्यासा हो गया, इतना रो रही थी, तो लोगों का दुख देख करके भी तो रोना जाता है, कि क काम करता है, तो मन मानता नहीं, विरुद कोई भी बात हो जाती है, तो भी मतलग की मन दिश्टब हो जाता है, और फिर कभी-कभी बहुत हो जाता है, तो मन तूट जाता है, और मन जब तूटता है, तो ठीक नहीं होता है, मन तूटता है, तो यक्ति का कहते हैं, चीज परस सबन तूटता हुआ दिखाई देता है लेकिन ये मन जो तूटता है वो दिखाई नहीं देता है लेकिन क्या होता है फिर तूट जाता है तो जैसे सिसा होता है न वो तूटता है चुर्चुर हो जाता है लेकिन सूना जो होता है न तूटता नहीं है उसके पर कितना भी हमर च लाओ, मजबूत होता है, लेकिन शिसा को एक बहरी, एक हतोड़ी लगाएंगे, तो टूचाइए, तो अपन बाबा कहते हैं, कि अपना मन कैसा होना चाहिए, ऐसा सूना जैसा बनाओ, कैसी बनाएंगे सूना जैसा, वागे देखेंगे, तो दुसरा है कि, जैसे बता है कि अगड़ी परिस्तितिया होती उसमें भी ऐसा हो जाता है, तकलिपी होती है, फिर सब के बीच में किसी का अपमान कर देते हैं, जैसे अपमान भी कर देते, जैसे अपमान भी कर देते, जब भी आये तोका टोकी करते हैं, उसके पीछे पढ़े रहते हैं, जब तोका-Tokey बहुत करते हैं, टीका-Tip, पढ़ी बहुत करते हैं, तो व्यक्ति बोल नहीं सकता है, क्योंकि बॉस है, इसलिए क्या होता है, तो व्यक्ति अन्दर रोता है, पिर कोई विष्वास घाद करता है, वाइधा देता है, कि मैं ऐसा करूंगा, ऐसा नहीं करूँगा, वाइदा देता है और फिर मुकर जाता है जिस व्यक्ति ने इसके परितना विस्वास रखा है उसका विस्वास तूट जाता है तो व्यक्ति अंदर मन में रोता है कि व्यक्ति ने मुझे इतना विस्वास करता है मैंने इतना किया कि बस सब भी जो भी मिले उसके आगे अपनी मतलिक परिस्थितियों का वरण करता रहता है, रोते रहता है, रोते रहता है, चाहे बीमारियों के बारे में रोता है, चाहे सबन खराब हो गए उसके बार, लेकिन जहां भी देखो कंप्लिन करता है, इतनी कंप्लिन करता है, इत अपना दुगड़ा रोएंगे तो इसके प्रती भी सहानुभुती नहीं होती तो यह रोते रहना वो भी अच्छा नहीं है लेकिन रोड़ना मिटना कि मिटाना है तो मिटाना कैसे हैं सबसे पहले तो हमारे समने कोई भी परिस्तितियां आए तो थोड़ी धीरज रखना क्यो आपाई खो देंगे तो क्या होगा तो सबसे पहले तो हमारे समने जो परिस्तितियां आती है उसमें एज्जेस होना है एक कंपनी थी न उसमें भाई था क्लार्क था ओ केते मेरे आते आते है बीस साल में बीस से पचीस और जो बास था नो चेंज हो गया लेकिन मैं यहां ही तो सबी बोले हम तो तुम केसे यहां हूँ बोला जो भी बहुसा आता है न तो एक पहले बहुसा है उसको पहले चाहिए उसके बाद समचरपतर चाहिए उसके बाद फाइल चाहिए थोड़ी दिन में मैं समझ गया है कि इसको तो क्या चाहिए met just word मैं कभी भी 25 साल हुगा, मैं आफिस चेंज नहीं किया, तो एड़ेस होना है, क्योंकि हर परिष्थिति में एड़ेस होने से आधा तो हमारा दुख दूर हो जाता है, एड़ेस होना है, दूसरा है कि कोई भी दुख आता है तो हम सहज बस स्विकार कर लेते हैं, कोई भी परि दांत की ट्रिटमेंट डेते हैं तो एक इंजिक्षन देता है, तभी बहुत दर्द होता है, उसके बाद ऊन्जिक्षन जो होता है, उसके बाद दुख नहीं होता है, लेकिन वह जो हम आँकों से Safety, View देखते हिय।ो हम इस문नीप प्रतिकरिया करते हैं, तो भाई केता है, कुछ होता है क्या नहीं होता है लेकिन जो देखते हैं तर प्रतिक्रिया होती है ऐसे हम कोई भी व्यक्ति जो कुछ बोलता है तूरंती हम प्रति react करते हैं तो भी हमें मतलब react करते करते दुखी हो जाते हैं और फिर हमको बाद में बहुत ऐसा होता है जहां वहां जाते हैं प्रतिक्रिया देते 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 तंग हो जाते हैं दुसरा है कि हमको अगर बाबा ने कहा है कि कर्म की फिलोसफ यहासी है कोई भी व्यक्ति किसी को अन्याई ने करता है जो भी हो रहा है वो हमारे कर्मों का ही हिसाब किताब है किसी का नहीं कोई व्यक्ति अच्छा लगता है कोई व्यक्ति बुरा लगता है देखते हैं दूर से कोई व्यक्ति बहुत अच्छा लगता है और कोई लोग हमारे परिवार में आये होंगे, हम उसके परिवार में होंगे, कभी हम उसके मात पीता होंगे, हमारे मात पीता होंगे, कभी कुछ भी होंगा ही सब कीताब, तो जब बहुत नस्दीक के सबंद, बहुत सुख सबंद होते हैं, तो हम उसको देखके अच्छा लगता है, फले चोला चेंज है लेकिन हमें अच्छा लगता है, लेकिन हमाई बहुत किसी ने तंग किया है, वह रोव्यक्ति हमारी खुमते खुमते चोला चेंज करके आ जाता है, तो हमारी अंदर की प्रिया होती है, थोड़ी अलग होती है, कहने का मतलब की कर्म क सिधान्त हमने चूभी किया है उसको हमें यहाँ ही चुक्तु करना है अभी लाश जनम है हमारा इसलिए अभी हम चुक्तु नहीं करेंगे तो क्या होगा अभी कोई जन्मत मिलने वाला नहीं संगम का समय तो भी पूरा होने आया है अभी कुछ भी करे, अच्छा करे, बुरा करे, लेकिन अभी इस लंतिम समय में बहुत रहा हुआ है, तो देने वाले ज्यादा नहीं आएंगे, लेने वाले ज्यादा आएंगे, किसी ने कुछ किया है, तो बहुत दुख दिया है, तो हमको दुख देने के लिए आएंगे, ल बाबा ने हमको जीवन दिया उसमें ड्रामा का एक बहुत बड़ा सस्त्र दिया है अपना जैसे युद्ध में जाते ना तो एक ढाल रखते हैं उससे बचाओ होता है तो यहां ड्रामा हमको दिया है बाबा ने तो ड्रामा यसा है जो ड्रामा को बाबा कहते हैं ड्रामा जो तो भी हो गया ड्रामा तो हम अपने को चूप कर देते हैं तो ड्रामा तो कल्यानकारी ही है ड्रामा कैसा है ड्रामा को मा कहते हैं हमको बचाओ करता है तो ड्रामा को सामने रखते हैं तो हम मतलब की बहुत अच्छी रिदी से अपने जीवन को रोने से बचा सकते हैं दूसरा है कि हमको जो भी साथी मिले हैं, यहां भी जो साथी मिले हैं, उसका तो हिसाब किता हुमारे साथ, लेकिन जो आल्माइटी है, वो तो हमारे पीता है, और उसने तो हमको बच्चा बनाया है, और कोई भी माँबाप अपने बच्चों की आँखों में आशों नहीं देखते हैं और कोई भी माबाप अपने बच्चों के कमजूरी नहीं देख सकते हैं, तो पीता जो मिला है, उसने क्या कहा, जो भी कुछ हो, कुछ भी बोज हो, किसको दे दो, मुझे दे दो, आपका सब बोज में उठा लूँगा, जो भी कुछ भी हो, तो हम उसका बहुत ही बाबा कहते मेरे को यूज नहीं करते हैं, यूज करें, बाबा कहते हैं, जैसे हर एक व्यक्ति से कितनी बाते करते हैं, आप बाबा से हर बात, जो भी हो, अच्छा हो, बूरा हो, जैसे एक फ्रेंड होता है, मित्र होता है, उसको कितनी बाते सेर करते हैं, और सेर करते हैं, तो उसका को सपोर्ट करता है, लेकिन बाबा ऐसा है। बाबा ने हमको बच्चा बनाया है। और संगम युग में बाबा ने हमको बच्चा कितनी करोडों आतमां मैं से हमको पसंद किया है। लेकिन जब परिस्थिती आती है न तो बाबा को भी कुछ न कुछ बोलते रहते हैं कि दिखो आपने ऐसा किया, आप साथी साथ हूँ, साथी बनके रहा हूँ, लेकिन आप मुझे कपी भी मेरा साथ ने छोड़ो, बाबा के बचपन के दिन भुला नदे न क्याते हैं न, एक मुल्ली में आया था दो-चार दिन के पांच की बछपन के दिन अगर भुल जाएंगे तो रोना पड़ेगा बहुत रोना पड़ेगा और दूसरा है कि तो सच्चा साथ ही मिला है और दूसरा है कि हमारी जो भी पॉसिटिव बाते हैं सकारात्मक होनी चाहिए कुछ भी हो रहा है हम सकारात्मक रहेंगे तो हमारा प्राब्लेम जल्दी सो रहें उसके में कहानी बताते हैं कि एक बार क्या हुआ कि एक परिवार था परिवार था उ चोटा भाही था, वो भी अची पोश्ट पर था, बड़ा भाही भी अची पोश्ट पर एंजीनियर था, तेकिन कुछ-कुछ मात-पीता को ऐसी-एसी बाते कहकर गई, ऐसी-एसी बाते उसके कान में फ़ुक के कही, और बहुत समय की बाद, उस मात-पीता ने उस बेटे को कह कि अभी आप है न तो यहां नहीं रहो घर खाली कर वह उसने जो भी कमाता था हो तो मात पिता को दे लेता था क्योंकि एक ही घर था परिवार बहुत सुखी था तो उसने अपने पास ऐसे इस प्रकार से पैसा नहीं रखा था सब एक साथ ही मतलब कि वहां से यूज करते थे तो दूसरे ही दिन उसनों को जब ही बोला ना कि आप निकल जाओ तो उसको पत्ल को कहा तो बोला कोई बार नहीं तो दोनों ही जब निकले तीन पैर कपड़े लेके निकले और कहा कि पांसो रुपिया था उसके पास पांसो रुपिया और तीन पैर कपड़े लेके निकले और कहा कि आपकी आज्या है मातपिता को कहा कि आज्या है तो हम जा रहे हैं और मातपिता का आशिर्वाद दो तो मा को कहा आशिर्वाद दो मुझे आशिर्वाद दो तो हम मतलब कि आशिर्वाद लेके जाए तो मातपिता को पांपड़े आशिर्वाद मांगा और चाले क्यों आप ऐसा करते हैं रकेस करदा बोला नहीं लोगों ने बहुत बहुत उसको बहुत ही उकसा है बहुत उसने बहुत मात पीता है मात पीता के सामने में कभी कुछ भी ने करूंगा मेरा मात पीता है जिसने मुझे जिनम दिया बहुत मेहनत करके मुझे एंजीनिर बनाया लिखाया, लायक बनाया, उसको मैं कुछ भी उसके साथ ने कर दो चलते, उस कमरा दे दिया और वह बहन भी बहुत पड़ी हुथी लेकिन उसने आसपास के आसपास के जो भी छोटा-छोटा काम वह सब कुछ करके अपना थोड़ा एक साल तक थोड़ा है किया उसके बाद एक कमपनी खुली मिल करके चार-पांट लोग ने लेकिन उसके पास पैसा तो प सला से और फिर दीरे दीरे इतने पांट साल में तो इतना आगे वड़ गया और उसको मेनेजर बना दिया लोग कि प्रके उसकी कला बहुत थी बहुत अच्छी लिए से काम करता है और वो यक्ति इतना धन्मान हो गया, बहुत धन्मान हो गया, जब ही उसका मात पीता है उसने दूसरे बेटा था उसने मात पीता को निकाल दिया, कि अभी हमारे साथ बुड़ी घर में हमाग को छोड़ने हैं, तब उसको इसको याद आई, फिर हो कहते कि बेटा ने कहा तो लेकिन ऐसा नहों कि अभी बेटे के पास जाएंगे उभी धक्का दे देंगे तो हम रोना आ जाएगा फिर भी हिम्मत करके माता ने कहा नहीं नहीं उसने बोला है कि आ जाना तो गोए न तो उतना प्यार से उनको बोला कोई बात नहीं घर आपका ही अपने हैं तो सकारत्मक जब रखते हैं तो कितना फाइदा होता है इसलिए जहां भी ऐसी परिष्टिती आती है न हम तुरू नेगिती हो जाते है रियक्ट कर लेते हैं लेकिन जो भी परिष्टिती आती हम सकारत्मक रहते हैं तो उससे बहुत फाइदा होता है तो साकरत में रहना चाहिए, दुसरा है कि एक तो सक्षी भाव, हमने एक बड़ी वेहन को बोला था कि जबी भी वो जबी भी सब के साथ बैठते थे ना, तो क्या करती थी कि वो कुछ कम बोलते थे, उसको बोलने का मोका मिलता था, कभी नहीं मिलता था, तो हमने उसको से सुरू कर दिया, कुछ भी हो जाए, साक्षी बनकर के देखो, और साक्षी बनकर के जब देखते हैं तो क्या होता है, इसका पार्ट, इसका पार्ट इसको इध्यान में आता है, शांत रहते हैं, दिरज़ते हैं, वह ये पार्ट सबका अपना अपना पार्ट, बाबाने क अक्षी भाव। दूसरा में गुलजार दादी है ना उसको जब बीमार थी ना तभी में सांतिस्थम पर उसको घुमाती मुझी निलविन कहती इसको घुमाना घुमाती थी। तो यह इंदर फरस्ते था ना जब उसके पर कांच नहीं था उस समय और सभी दादीयां बैठी थ पुरा भरा वह था तो मेरे को अंदर से संकल्फ चला मैं दो तीन राउंड मराया दादी को बिलकुल उसके पर नजर नहीं है मैं दादी देखो दादी नहीं क्या कहा हां कोई बात नहीं मेरी जरुरत पड़ेगी ना तो मुझे बोलाएंगी तब तक चलो थोड़ा वाकिं जाना चाहिए हम तो पटापट डॉट कर जाएंगे ना कि यह क्यों हम तो यहां है तो ऐसे दादियां जो थी ने उसमें इतनी सारी सक्तियां थी कैसे सक्तियां आई कैसे सक्तियां बहुत सवहन किया है उन लोगों ने दादियों ने बाबाने मम्मा ने यह जो जो शुरुवात थी उसमें इतना सहज नहीं था जो अभी देख रहे हैं अभी तो बहुत सहज है तो सुख है सत्यूद आ गया है समझो सब परिस्तितियां अनुकुल भी हो गई लेकिन अभी का जो समय और उसका समय उसमें जो त्याकतपश्या की उन्होंने जो त्याकतपश्या की उसका फल हम दे रहे हैं तो बाबा कहते हैं कि जो भी हमारे senior भाइय बेहन है, उसनो उन्मोंने भी तो बहुत सान किया है, अभी हम देखते हैं, मोटर में घुम रहे हैं, उसको इतनी गाड़ी को घुबना ने थायू. थापश्या में है आभी हम देखते हैं कि दिखो अच्छा उसको तो आच्छी रहने का स्थान मिला है उसको यह मिला है तो अभी आने वाले लोग तो यही देखते हैं कि देखो यहां तो क्या है, एक भेन थी न, उसके पास कुछ भी नहीं था पहले, तो आसपास से खूसके, क्योंकि चेर ले ना पड़ता था, टेबल ले न पड़ता था, प्रोग्रम बनाना पड़ता था, एक समयसा है कि उसके पास सब कुछ Rs. अा गए. बहुत कुछ आने लगा तो आसपास वाले नहीं नहीं आए तो कभी-कभी शादी होती बोला हमको आपको दो-तीन सोभा दे दोना हमको जरूरत है मांगने लगे तो उसने बोला कि भाई जी ये तो मतलब की नहीं दे सकते हैं तो उनको लगा के पास इतना पड़ा है ना आप तक कैते हो सब को मदद करनी चाहिए मदद एसी थोड़ी किनी के मतलब कि बाबा ने जो भी अभी सुविधा दी है और बाबा ने ये भी कहा जादा से जादा सुवीधा लोगे तो क्या होगा? महां कम कर दूंगा. यहां एक टेबल के बर ले आपने 10 टेबल लिया है ना, तो वहां 10 टेबल नहीं, एक जनमी कम कर दूंगा. क्या कहां नहीं है, मैं आपको बताती हूं, मैं ऐसा तुम बलाने. कहने का मतलब इतना कहरा राज है बाबा की जो कर्म की फिलोसोपी ऐसी नहीं है उसकी आटोमेटिक मशिनरी है ऐसी मशिनरी है कि कौने में बैढ़ करके अपने पुनिय का कर्म की आये ना तो भी उसकी मशिनरी में आएगा और कोई भी नहीं जानता है और अपने कौने में एक जगह पे बैढ़ करें, पाप कर्म किया तो भी उसकी मशीन है, तो एक हिसाब किताब, बाबा ने अभी हमको कहा है कि हिसाब किताब में चुक्त करने आए, लेकिन कैसे चुक्त करता है, कैसे चुक्त करता है हमारा हिसाब किताब, दुख देके नहीं, ज्यान समझते करके समझा समझा करके अमरी आँखों के आँशो पोचते हैं तो बाबा कहते हैं कि जब हम कुछ भी छोटी छोटी बातों में रोते हैं तो तो हमेरी दूरबलता है दूरबलता है ना इसमें यह हो गया क्या सामना करना है सामना तो करना पड़ेगा और कोई भी परिस्तिती आई है तो ऐसे सामना नहीं करना लड़ा जगड़ा करके वो सामना बत नहीं है परिस्तितियों का सामना करना है व्यक्तियों का सामना नहीं करना है व्यक्तियों का सामना करेंगे तो क्या होगा हमारे यह सब जादा कड़ा समय उस आपने समय इन्हें संगम की स्वांध कि यूई कि की समय है और आ Kylie रहा टूखेना समय उतना समय है त।aign कितना करना है कि युद्झ बड़कड़ा सब कुछ बंकर लोगी एक हमारा जमा का खाता होना चाहिए उसके पर अध्यर होनी चाहिए तो बाबा कहते हैं कि एक किद भी है ना बचपन खेल में खोया जवानी जवानी और बुड़ा पार देख कर रोया तो बाबा कहते हैं यहां हमारा बचपन तो अच्छा है लेकिन अभी जो हमारा समय है वानप्रस्तवस्त सब की है ऐसा नहीं कि अभी चार साल का है उसकी वान वानप्रस्तवस्ता हमारी अभी है वानप्रस्तवस्ता में क्या करना है बाबा कहते हैं इतना पुरुषाट करें तो यह तो जनम जनम का रोना हम करमेच चाहेगा जबी हमें यह पुरुषाट करेंगे तो तो बाबा कहते हैं जिन्गी रोने से सुरू होती है लेकिन रोते र आती है तो सबसे पहले पॉजिटीव रहना चाहिए एक्तम हतास नहीं होना चाहिए व्यक्ति कभी-कभी ऐसी छोटी परिशिती में इतना हतास हो जाता कि उसका दर्वाजाई बंद हो जाता सोचने का क्या करो क्या नहीं करो ना दूसरा है कि ड्रामा है उसको उसके पर अटल रहना है ड्रामा में जो होंगा वही होंगा न उसमें तो किसी का दोश नहीं है किसी व्यक्ति का दोश नहीं होता है अगर हमारे जीमें कुछ भी होता है तो किसी का दोश नहीं है हमारा ही इसार किताब चुक्त हो रहा है दूसरा है कि हमारा बाबा ने का क्या माल लक्ष है, क्या है लक्ष, संपुन बनना है, तो संपुन कब बढ़ेंगे, संपुन बनने के लिए बाबा ने हमको क्या क्या दिया है, श्रीमत, रोज की श्रीमत तो कितनी सारी श्रीमत है, बाबा की श्रीमत बहुत है, लेकिन रोज की मुल्ली में जो थोड़े थोड़ी आती है, अब थोड़ी थोड़ी जो आज की मुल्ली में जो भी आया उसको हम पकड़ लो, और उसकी पुरा दिन उसके पर attention रखे, तो क्या है कि बहुत सारी स्रीमत पर हम, एक स्रीमत में बहुत सारी समय, अगर हम गून पकड़ते हैं तो सारा गून आ जा जाए उसी दिन तो बाबा कहते हैं जैसे सुल में जाते हैं तो स्टुडेंट थोड़ा हमवर्क करता है तो फ़ले गलत भी करके आया तो भी मास्टर फूसतो हो जाता है कि कम से कम करके तो आया लेकिन यहां बाबा हमको हमवर्क देता है नहीं देता है हमवर्क देता है लेकि हमं कभी करते हैं कभी नहीं करते हैं ऐसा होता है बाबा कहते हैं कि ऐससमय आए गाठीज और बहुत पहाड़ गिरेंगे अभी तो लोगों को इतने बीमारी आ गईहें प mine मेरा यहां एसका नाम भी जिसका नहीं आता है और ओए हर यहां कभी कभी सुनामि आती, उसका भी नाम अलग अलग होता है, इस एस एस बारए, और कितनी सुनामी, कितना भी दुनिया में क्या चल रहा है दुनिया में, आप देखो मीनास के सद़न तयार हो गया है लेकिन किस के राह देख रहा है, बाबा कहते आप बच्चों एकने ऐसा है कि हमारी रह देखते देखते ऐसा विनाच नहुंगा ऐसा नहीं है बाबा को तो 108 की चिंता है और 108 की चिंता में हम बाबा कहते हैं कि बच्चे अब जल्दी-जल्दी पुर्शाट कर वो तो संपन हो जाएंगे लेकिन बाबा हमारी बाबा के बच्ची बने है तो हमारी हमको भी ये साउधन करते रहता है कि भी समय बहुत कम है, समय बहुत कम है, समय बहुत कम है, तो इसलिए ऐसा ना हो कि हमारा फूरशार्ट ऐसा ही रहे, जिंदगी मिली है, जीवन मिला है, और जीवन ऐसे नहीं मिला ह संगम युव में बाबा ने हमको बच्चा बनाया है, तो बाबा की आश क्या है, कि मेरे बच्चे मेरे जैसा बन जाए, मेरे समान बन जाए, इसके लिए हमें आसपस अभी तो हमने बहुत लोगों को देखा, 25 साल तक देखते ही रहे, वह यह कैसा पहनता है, कैसा रहता है, अ अगर हम उससे कमी-कमजोरी पर ध्यान नहीं देते हैं, यह सारी बातों पर ध्यान रखेंगे, तो क्या होगा, हम संपन संपन नहीं बन सके, इसलिए हमारा एक लक्ष होगा, जैसे कोई डॉक्टर एंजीनियर होता है, उसका लक्ष होता है, कि मुझे बनना है, तो कितना कं बेंटा पढ़ता है, बढ़ती ही रहता है, हमने है खंडिल वाल, टॉक्टर खंडिल वाल जो, उसकी बहन आया थी, उसको हमने कोर्स करा है, वह बहुत फ्रैंक बोलती थी, उसने बोला कि देखो, हमारे पास हैंने कुछ था ही नहीं, बच भी नहीं था, और क्या होगा कि भाई है ना उसके पुस्तक लाने का पैसा नहीं था हमरे पार तो क्या करता था लाइबरी विए से पुस्तक लाता था न यहां रखता था रात पर चाकता था पढ़ता था करता था बहुत संगर्ज किया है इतना संगर्ज किया है और आप देखो इतना बड़ा डॉक्टर करना है पुर्षाइत करना मेहनत पर नहीं और म्हानत ही रंग लाती है जीवन में इसलिए हुझ जुबी समय अंहारे पढ़ा हुआ है और सफ़ाव को मेरे साथ साथी बन करके आना है, बाराती नहीं, तो हमें अभी साथी बन के जाना है, बाबा के साथ साथ जाना है, तो फिर हमें अपने को ही देखना है, कोई भी परिसिती आए, किसी के पर दूस नहीं, किसी के पर कुछ नहीं, लेकिन बाबा को साथी रखो, बाबा यह मन जब एक बल एक भरोसा इसके पर इतना विश्वास हो जाएगा ना, ऐसे तुम कहते हैं एक बल एक भरोसा और फिर हम दूसरे के बर भरोसा रखते रहते हैं, तो वो जानता है जब कि आपको कोई भरोसा देने वाला है ना, सांती रखो, बस मैं तो अख्य सक जाओं, इसलिए हमें अभी है ना, एक बल एक भरोसा इसके पर इतना विश्वास होना चाहिए, इतना विश्वास जब अंदर से होंगा ना, तो हमारा हर कारिया सफल भी हो जाएगा, और हर कारिया में साथ ही बनके हमको साथ देगा, इसलिए बाबा हमारे पास बैठा है, बाबा हमारे क्या है मालूम नहीं है वो तो कितने भगवान पता नहीं अभी तो दुनिया में इतने बाबा आ गए हैं और बाबा ने एक पर कहा था कि इतनी सिध्यां होंगी लोगों में इतनी सिध्यां होंगी ऐसा ऐसा होंगा कि यह बाबा तो चमजकर करता नहीं वो तो क्यों चमजकर क करने के लिए बैठते हैं, बहुत लोग बैठते हैं, कितने लोगों में से कितने लोगों को फेल करते हैं, आठ लेना है, आठ अजार बुलाएंगे, तो बाबा को तो हमारे को इतना बड़ा राजा रानी बनाना है, तो क्या यासे बना देगा, क्या, बाबा कहते हैं, मासी का होता है तो बड़ों के पास चाह सकते हैं solution लेने के लिए लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है लेकिन हमारे बाबा के पर फरुस्तर रखना है रोज रोज बाबा को है न कुछ इससे बाते बहुत करने जो भी बाते हम लोगों से करते हैं उसे कम कर उससे बात करो बाते करने का तो क्या होगा जैसे आपने देखा होगा किसी को एक साल में मिलते हैं तो क्या करते हैं पढ़ने के बाद छोड़ दिया दस साल के बाद मिलते हैं वो यक्ति तो क्या होता है हाई हलो करते हैं बास ऐसा ही है ना और ऑफीस में जब जाते हैं तो ऑफीस में भी बस कुछ इतना बात हो गए है थे हगोण से भी इतना खुलूज हो जाए कि एक सेकंड की बात हम उसको बता है और चाहँ बताएंगी तो हम को पसे क्या मेलेगा मदद मिलेगी सब कुछ मिले बाबा को तो भाबा कहते हूं एतना महामुरक देखना हो तो भी यहां देखो और महान सुजान लिखना तो भी यहां देखो तो बाबा कहते है कि मैं मिला हूँ ऐसा ना हो कि रू ना पड़े अंत में ऐसा पुरशाट ऐसा ना हो कि अरे रे हमने को तो मार्जिन मिली थी हमने पुरशाट नहीं कि और ऐसा अच्छानक का पेपर आजाएगा बाबा सबको उड़ा के ले जाएगा इसलिए हमें क्या करना है अपने पर बहुत ही बहुत ही लोगों को देखना बंद करके हमारे पर पुरिशाद करके कि ऐसा समय ना है कि हमको जीवन मिला लेकिन हमने किया नहीं कुछ भी ऐसा प्रश्च अच्छ तरकाँ सूरे खुनकी आउन्स नेखर प्रवुते इसलिए इसलिए भाबна की ऐसे रोना ना पढ़े बाबा को हमेंस साथ रहना है और भाबा की श्रीमत वर चलना है श्रीमत जो भी होंगी रोज की मुली में जो भी श्रीमत आती उसको लिख लेने का और उसके पर चलने का ओमशन संयम मैं जीवन हो नैतिकता की सुरसरता में जन जन मन पावन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो अपने से अपना नुशासन जीवन की परभाशा अपने से अपना नुशासन जीवन की परभाशा बर्ण जातिया संप्रदाए से मुक्त धर्म की परभाशा छोटे छोटे संकल्पों से मानस परवर्तन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो मैत्री भाव हमारा सब से प्रत दिन बढ़ता जाए समता सह अस्तित्व समन बे नीती सफलता पाए शुद साध के लियनी औजित मात्र शुद्ध साधन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो संयम मैं जीवन हो झाल झाल